Hello everyone, welcome to success with Rai academy. सामान्य अध्ययन के प्रैक्टिस सेट की जो सीरीज चल रही है उसमें आज हमारा तैंतीसवां नंबर है, 33 नंबर है और इससे पहले हम 32 टेस्ट को कवर कर चुके हैं विभिन्न सब्जेक्ट्स के विभिन्न टॉपिक के। तो आज का हमारा जो सब्जेक्ट है वो है हिस्ट्री और हिस्ट्री में हम बौद्ध धर्म ले रहे हैं। बौद्ध धर्म के जितने भी क्वेश्चन, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं विगत परीक्षाओं में, उनको हम एक जगह समाहित करके आपके लिए प्रस्तुत कर रहे हैं और इसमें हमने टोटल 35 क्वेश्चन को लिया हुआ है। आप चाहें तो इसे नोट कर सकते हैं या फिर इसका पीडीएफ आप हमारे Telegram channel success with Rai academy से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म की स्थापना किसने की थी? बौद्ध धर्म की स्थापना गौतम बुद्ध ने की थी। गौतम बुद्ध का जन्म कब और कहां हुआ था? पाँच बीसी में लुम्बिनी नेपाल में इनका जन्म हुआ था। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। गौतम बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? शाक्य वंश से। गौतम बुद्ध के त्याग का प्रतीक क्या था? घोड़ा। गौतम बुद्ध के पहले गुरु का क्या नाम था? अलार कलाम। अलार कलाम। बुद्ध ने किस भाषा में अपना उपदेश दिया था? पाली भाषा में। बुद्ध के विभिन्न उपदेशों को किसमें संग्रहित करके रखा गया है? त्रिपिटक में संग्रहित करके रखा गया है। बुद्ध के साहित्य से पूर्व बुद्ध की जन्म से संबंधित कहानियों को किस पुस्तक में संकलित किया गया है? जातक में। टेंथ नंबर है, किस नदी के किनारे बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? निरंजना नदी के किनारे। किस आयु में गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? 35 वर्ष पीपल के पेड़ के नीचे। उनकी आयु थी 35 वर्ष की और पीपल के पेड़ के नीचे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहां दिया था, जिसे धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से भी जाना जाता है? पहला उपदेश इन्होंने दिया था सारनाथ में। नेक्स्ट है, पहला बौद्ध संगति का आयोजन कहां किया गया था? यह किया गया था राजगृह में। अशोक ने तीसरे बौद्ध संगति का आयोजन कहां करवाया था? पाटलिपुत्र में कराया था। चौथे एवं अंतिम बौद्ध का आयोजन किस शासक के शासनकाल में हुआ था? कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। किस बौद्ध संगति सम्मेलन में बौद्ध धर्म दो भागों में, महायान और हीनयान में विभाजित हो गया? ये चतुर्थ बौद्ध संगति में एक धड़ा बन गया महायान और एक हीनयान बन गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महायान संप्रदाय का सर्वाधिक विकास किसके शासनकाल में चरमोत्कर्ष पर पहुँचा? कनिष्क के शासनकाल में। बुद्ध के अवशेषों को रखे स्थान को, यहाँ जहाँ पर उनके अवशेष रखे गए, उस स्थान को क्या कहा जाता है? स्तूप कहा जाता है। बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों में शामिल है बुद्धम एवं संघ। बुद्धम सॉरी बुद्ध, एक तो होगा बुद्ध, दूसरा होगा धम्म और तीसरा होगा संघ। ये तीन है, बुद्ध, धम्म और संघ। बौद्ध धर्म के चार प्रमुख सत्य क्या हैं? पहला सत्य है दुख, दूसरा है दुख के कारण, तीसरा है दुख का अंत और चौथा है दुख के अंत का मार्ग। अष्टांगिक मार्ग का प्रतिपादन किसने किया था? गौतम बुद्ध ने किया था। लाइट ऑफ एशिया के रूप में जाना जाता है गौतम बुद्ध को। गौतम बुद्ध की मृत्यु कब और कहां हुई थी? चार सौ तिरासी बीसी में कुशीनगर में इनकी मृत्यु हुई थी। बुद्ध चरित्र की रचना किसने की थी? अश्वघोष ने की थी। गौतम बुद्ध के जन्म अर्थात निर्माण एवं मृत्यु अर्थात परिनिर्वाण, परिनिर्वाण को प्रतिवर्ष किस रूप में जाना जाता है? वैशाख पूर्णिमा या फिर बुद्ध पूर्णिमा के रूप में जाना जाता है। महात्मा बुद्ध द्वारा ज्ञान प्राप्ति की घटनाओं को बौद्ध धर्म में किस नाम से जाना जाता है? संबोधि नाम से जाना जाता है। किसे प्रारंभिक बौद्ध धर्म का इंसाइक्लोपीडिया कहा जाता है? सूत, सूत पिटक को। सूत पिटक को। नवीं शताब्दी में बिहार तथा बंगाल के किस शासक ने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण योगदान दिया था? पाल शासकों ने। बुद्ध का जन्म, ज्ञान की प्राप्ति तथा महापरिनिर्वाण किस तिथि को हुई थी? वैशाख पूर्णिमा को। महात्मा बुद्ध ने सर्वप्रथम किन दो शूद्र को बौद्ध धर्म का सर्वप्रथम अनुयायी बनाया था? तपस्वी और काल्पिक को। बौद्ध भिक्षुओं के निवास स्थान को बिहार, जबकि इनकी पूजा स्थल को क्या कहा जाता है? यहां पर विहार होगा, चैत्य कहा जाता है। बत्तीसवां नंबर है, बौद्ध धर्म का सर्वाधिक प्रचार किस राज्य में हुआ था? कौशल में। भारतीय दर्शन में तर्कशास्त्र का विकास किस धर्म के प्रभाव का परिणाम है या था बौद्ध धर्म का। वह व्यक्ति कौन था जिसने महात्मा बुद्ध जिससे महात्मा बुद्ध ने युवा उपनिषद की शिक्षा ली थी? अलार कलाम। वह स्थान जहाँ महात्मा बुद्ध का अंतिम समय बीता था, वैशाली में। अंतिम समय कहाँ बीता था? वैशाली में। ये आज के इंपॉर्टेंट 35 क्वेश्चन थे जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। इससे पहले जितने वीडियो हैं या टेस्ट हैं, वो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।